Welcome our YouTube channel Gs with Ashu. Bihar SI prelims के लिए history का सेट नंबर थ्री लगाते हैं, जिसमें थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल किया गया है, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस सिंधु घाटी स्थलों से दोहरे दफन के प्रमाण मिले हैं? Right answer option A Lothal से। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यकालीन भारत में चित्रकला किसके शासनकाल में शीर्ष या चरम तक पहुंच गई थी? Right answer option B Jahangir के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले हुई? Right answer option C Morley Minto सुधार, जो कि 1909 में हुआ था, जबकि सांप्रदायिक पुरस्कार 1932 में हुआ था, साइमन कमीशन 1928 में, मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड सुधार 1919 में। निम्नलिखित में से कौन व्यक्तिगत सत्याग्रह का तीसरा व्यक्तिगत सत्याग्रही था? Right answer option B Brahmadatta. Mahatma Gandhi ने आचार्य विनोबा भावे को व्यक्तिगत सत्याग्रह के रूप में प्रथम और जवाहरलाल नेहरू को दूसरे और ब्रह्मदत्त को तीसरे सत्याग्रही के रूप में चुना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कन्नौज के संघर्ष में इन तीन राज्यों में से कौन शामिल था? Right answer option D Pala, Pratihara और राष्ट्रकूट। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी स्थानांतरित कर दी थी? Right answer option A Muhammad bin Tughlaq ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन भारत के उस बंदरगाह का नाम बताइए जो अंतर महाद्वीपीय व्यापार में विकसित हुआ और कावेरी नदी के मुहाने पर स्थित था। Right answer option C Puhar, जो कि कावेरी नदी के तट पर स्थित था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित संतों में से कौन भारत में सूफी आंदोलन के सुहरावर्दी सिलसिला से संबंधित है?
Right answer option B Bahauddin Zakariya, जो कि सुहरावर्दी सिलसिला से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र क्षेत्र में भक्ति आंदोलन के संस्थापक कौन थे? Right answer option A Gyandev. Next question, विधवा पुनर्विवाह संघ किसके द्वारा स्थापित किया गया था? Right answer option A Vishnu Shastri Pandit के द्वारा, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में बॉम्बे में हुई थी। पुस्तक the first war of independence अठारह सौ सत्तावन अठारह उनसठ किसके द्वारा लिखी गई थी? Right answer option A Karl Marx के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कहा कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय युद्ध न तो प्रथम न ही राष्ट्रीय न ही स्वतंत्रता का युद्ध है? Right answer option B R C Majumdar ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने भारत में शिक्षा का माध्यम बनाया था? राइट आंसर ऑप्शन बी अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम 1835 के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1826 में कोलकाता से प्रकाशित प्रथम सर्व हिंदी समाचार पत्र उदन मॉडर्न के संपादक कौन थे? Right answer option C Jugal Kishore Shukla. निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल के शासनकाल के दौरान सिंध पर कब्जा किया गया था? Right answer option B Lord Ellenborough के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन के दौरान बंगाल नेशनल कॉलेज व्यवस्था के पहले प्राचार्य कौन बने? Right answer option A Aurobindo Ghosh. Next question, British Bharat में निम्नलिखित में से किस अधिनियम के साथ महिलाओं के लिए अलग निर्वाचन मंडल का विस्तार किया गया था? राइट आंसर ऑप्शन सी 1935 का भारत सरकार अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब साइमन कमीशन ने भारत का दौरा किया तब कौन वायसराय था?
Right answer option B Lord Irwin. Lord Irwin का शासनकाल 1928 से लेकर 1931 तक था। भारतीय समाजशास्त्री नामक पत्रिका के संस्थापक कौन थे? Right answer option A Shyamaji Krishna Varma. Next question, निम्नलिखित में से किस कांग्रेस सत्र में राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में की गई थी? Right answer option C Haripura सत्र, जो कि 1938 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस भारतीय उपमहाद्वीप के किस स्थान पर कृषि के आरंभिक प्रमाण मिले हैं? Right answer option B Mehrgarh में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य साम्राज्य के नगर प्रशासन में शुल्काध्यक्ष शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? राइट आंसर ऑप्शन सी टोलों के संग्राहक। टोलों के संग्राहक को शुल्काध्यक्ष शब्द से संबंधित किया जाता था। निम्नलिखित में से किस अधिनियम से गवर्नर जनरल को वायसराय की उपाधि मिली? Right answer option B Bharat सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन। नेक्स्ट क्वेश्चन, आजमगढ़ उद्घोषणा आमतौर पर किससे संबंधित है? राइट आंसर ऑप्शन डी सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, चोल वंश निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में अपने उत्कर्ष पर पहुंचा था? Right answer option B Rajendra Chola प्रथम के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्रह सौ उनचालीस में प्रसिद्ध करनाल का युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? Right answer option C Nadir Shah और मोहम्मद शाह रंगीला के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यकालीन भारत में मनसबदारी प्रणाली क्यों शुरू की गई थी? राइट आंसर ऑप्शन बी सेना में भर्ती होने की सुविधा के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सिक्किम का विलय किसने किया था? Right answer option A Lord Hastings ने।
निम्नलिखित में से किसने 1755 में डिंडीगुल मैसूर में एक आधुनिक शस्त्रागार स्थापित किया था? Right answer option B Hyder Ali ने। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, गोलकुंडा का शासक कौन था जब सोलह में औरंगजेब ने गोलकुंडा के किले को जब्त कर लिया था? Right answer option A Abul Hasan Qutb Shah. Abul Hasan Qutb Shah Golconda का शासक था जब औरंगजेब ने सोलह में गोलकुंडा के किले को जब्त कर लिया था।